हेलो फ्रेंड्स मैं नाम मारकंडेतिर पाथी है आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे WDR camera या फिर WDR function क्या होता है तो WDR को फुल फार्म होता है वो होता है wide dynamic range उसका basically काम क्या होता है आप किसी भी camera में देख लिजे या CCTV camera हुआ या DSLR camera होए जितने भी type के camera होते हैं जो महंगे camera होते हैं उसमें WDR का function होता है WDR का काम क्या करता है वो चीज़ें आप इस वीडियो में समझ लिजे WDR का मतलब होता है कि सपोर्ज करिए कि आप camera लगाते हैं और सामने camera पे light पड़ता है आपके सामने एक picture दिख रही होगी जिसमें आप दिख रहा होगा कि बाहर काफी जादे चमक है और अंदर का जो बंदा है उसका पूरा चेरा समझ में नहीं आता है वो कैसे दिख रहा है पूरा black दिखता है वो होता क्या है कि जब भी camera लगते हैं camera के सामने light पड़ती है तो क्या करता है कि पूरा बाहर रिदम white white हो जाता है अंदर का जो भी location होता है वो भी clarity नहीं आता है और लोग बोलते हैं आपका camera खराब है क्योंकि camera main ची होता है कि location क इस location पर आप लगाते हैं वो depend करता है camera खराब से खराब camera अच्छे location है बहुत clarity आती है तो WDR एक ऐसा function है ऐसा camera आते हैं जिसको आप WDR function on करते हैं तो आपका जो बाहर का light है वो भी सही हो जाता है जो अंदर की visibility होती है वो भी बहुत हद तक सही हो जाता है ऐसा नहीं आती है और जो अंदर जो भी खड़ा होता है जिसका पूरा चेरा काला काला रहा उसका भी चेरा आप पहचान सकते हैं तो WDR function इसी तरह से काम करता है सस्ते वाले जो camera आते हैं जो 2.4 हम लोग यूज करते हैं उसमें यह function नहीं होता है यह काम नहीं करता है इसको अगर आप आपको ऐसे दिक्कत आती है तो आपको location चेंज करना होगा इसमें कोई ऐसा function है कि आप वह चीजें आप control कर सकते हैं तो आपको समझ में आ गया होगा है कि WDR function क्या काम करता है इस वीडियों बस इतना ही थैंक्स वार वाचिंग